कल्पना करिए अगर आप एक वीरान इलाके में घूम रहे हैं और अचानक आप एक हिल्ट आफ 70 दिख जाए तो क्या होगा आप जरूर अपने घर की तरफ दोल डगा दोगे लेकिन फेंस आपसे बोलो कि यदि यहां कल्पना सही हो तो सायद आपको इस पर विश्वास ना हो लेकिन आपको विश्वास हो या ना हो यहां सब कुछ हमें देखने को मिलता है अमेरिका के केलिफोनिया में जिसका नाम डेथ वेली है यहां उत्री अमेरिका का सबसे गर्म और सूका इस्तान है यहां एक ऐसी जगा है जहां वेग्यानिकों को हमेशा कुछ ना कुछ चोकाने वाली चीजे मिलती रही है इस जगा सबसे ज़ादा जो चीत प्षची आप खिषकना दोस्तों इस रविचितान के पर किसी मदद के अपने आप खिषकना है वे पार होगी थे चोड़ जाते हैं एक लंबी लाई जो इस पहतरों के खिशकने का प्रमान विदिती हैं ईन खिशकते हुए फक्तर को रेश्ट्रोक प्लाय नाम का एक एरिया है जहां पहले कभी जील हुआ करती थी वहां जील सूप गई है और अब पूरा इलाका सम्थन जमीन है जो फत्तरों के खिसकने के लिए बहुत उप्यूगत है देथ वेली में फत्तर चलने की खवर का पता सन 1948 में पहली बार चला था यहां जील उत्तर के ओड़ाई किलोमेटर और दक्चिन में दो किलोमेटर फैली हुई है देथ वेली के फत्तरों के पीछे के कारणों को जानने के लिए दुनिया भर की वेग्यनिकों की ओर से समय समय पर की रिसर्च की गए हैं जिन में 1900 के दसक में यहां माना था कि देथ वेली में एलियंस का एक छिपा और ठिका ना आ है और एलियंस के आने जाने पर ही फत्तर की सकते हैं इसी दोरान जारी एक वेग्यनिक रिपोर्ट में कहा गया था कि हवा के प्रवाव की गती के करेंड फत्तर इस्तान बदलते हैं कुछ सालों पहले नासा के एक वेग्यनिक रॉफ लोरेंज ने इसकी वज़ा पता लगने का दावा किया उनका कहना था कि जील की सतापर कुछ पानी रहता है जो ठंड के समय जम जाता है और जील की सतापर कुछ फत्तर मोजूद है जिसके नीचे का पानी फत्तर से बवर्प बन कर चिपक जाता है फिर जब मोसम गर्म होता है तो फत्तर से चिपको हो बर्फ पिगल जाता है जिससे जील की सता पर पानी जमा हो जाता है फिर जब हवा चलती है तो हवा का दवा पाणने की वज़ा से फत्तर आगे खिसकने लगता है और बर्फ की वज़ा से जील की सता पर निसान पढ़ जाता है 2014 में वेगगेनिकू के एक समो ने 200 किलोग्राम से अधिक वज़न वाले फत्तर को चिन्नित किया था और उसके इस्तान पर निसान किया था खुछ सालों के बाद दुबरा वेगगेनिकू की टीम वहाँ पहुची तो उन्हेंने पाया की फत्तर ने कम से कम एक किलोमेटर की दूरी ते कर ली थी वहीं अगर हम बात करें डेथवेले की हिरान करने वाले बातों की तो इसका तापमान पूरी दुनिया में दूसरे नम्मर पर है दूसरी हिरान करने वाली बात यहां की समुद सल्थ से 200 बईया सी फिट नीचे होने के बाद भी यहां गाटी एक दम सुखी है भूगे द्रमिकों का मानना है की इस जगा पर कभी समुद रहा होगा क्योंकि यहां समुद तल के नीचे है और घाटी ने नमक के तीले भी मिले है इस छेते में रेगिस्तान बनने के साथ ही पानी सुख गया होगा और धेर सारा नमक बचकर तीला बन गाए होगा यहां के पहाड़ों और मिक्ति में अलग-अलग ततु पाए जाते है जैसे बोरक नमक सोना और चांदी पाए जाते है यह थी डेथ वेली के बारे में रोश्ण जान करी तो फ्रेंड आपका डेथ वेली के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके जरू बताना और हमारे यूटर चैनल को सस्क्राइब करना न भूलना जाहें